हेलो दोस्तों, welcome to Success Plus Academy. मैं हूं सुमित चौधरी और दोस्तों आप जानते हैं कि ईस्टर्न यूरोप में रूस और Ukraine के बीच में एक मेजर कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, जिसके ऊपर हमने सेपरेटली वीडियो बनाया था, जिसमें हमने समझा था रूस और Ukraine के बीच का जो विवाद है ये पूरा विवाद क्या है, इसमें वेस्टर्न वर्ल्ड के क्या इंटरेस्ट हैं, Ukraine क्या चाहता है, रूस क्या चाहता है, और इस पूरे के पूरे विवाद की हमने समीक्षा की थी। लेकिन इसी दौरान रूस ने एक बड़ी अपडेट दे दी है और रूस ने एक बड़ा एक्शन लेते हुए Ukraine को तीन देशों में तोड़ दिया है। Ukraine का एक बहुत बड़ा हिस्सा जिसको डोनबास रीजन कहा जाता है, इस डोनबास रीजन में ही मेनली सेपरेटिस्ट प्रोटेस्ट चल रहे थे यूक्रेनियन गवर्नमेंट के खिलाफ और प्रो रशियन यहाँ पे सेपरेटिस्ट जो हैं यहाँ पे मूवमेंट चला रहे थे। इसी प्रांत में दो छोटे प्रांत आते हैं, एक है लुहान्स्क और एक है डोनेस्क। इन दो प्रांतों को अब सेपरेटली कंट्री के तौर पे रिकॉग्नाइजेशन दे दी है रशियन गवर्नमेंट ने और अब यहाँ पे जो Ukraine है वो तीन देशों के तौर पे टूट गया है। एक तो Ukraine खुद देश है, उसके अलावा luhansk people's republic बन गया है, उसके अलावा donetsk people's republic बन गया है। हालांकि इन दो नए देशों को इंटरनेशनल कम्युनिटी ने जो है रिकॉग्नाइजेशन नहीं दी है और इंटरनेशनल कम्युनिटी ने इसके ऊपर किस तरह से रिएक्ट किया है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। यूएनएससी की मीटिंग में क्या कुछ हुआ उसके बारे में बात करेंगे, भारत ने किस तरह से रिएक्ट किया है उसके ऊपर चर्चा करेंगे और इसके बाद ये देखेंगे कि आने वाले समय में इस एक्शन के क्या रिपरकशंस हो सकते हैं। शुरुआत करते हैं व्लादिमीर पुतिन की उन लाइनों से जिन्हों से जिनसे इन्होंने इस बात को शुरुआत की। देखिए, व्लादिमीर लेनिन का आप जानते हैं कि उनका एक अपना अंदाज है, वो बहुत ही बातों को बहुत ही क्लियरली बोलते हैं। उसी में उन्होंने शुरुआत इस तरह से करी, वेस्टर्न वर्ल्ड के जो देश हैं उनके लिए उन्होंने एक वार्निंग सी दे दी और कहा, if you didn't want us to be friends but you didn't have to make an enemy of us. अगर आप हमारे दोस्त नहीं बनना चाहते, आप हमारे साथ मित्रता नहीं करना चाहते, वो ठीक है, लेकिन आपको हमारे साथ दुश्मनी भी नहीं करनी चाहिए थी। तो बेसिकली ये बात इन्होंने एक तरह से एक धमकी भरे लहजे में कही है कि आप हमारे साथ धमकी वो करोगे, आप हमें कंटेन करने की कोशिश करोगे। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि ये कंटेनमेंट करने की कोशिश थी यहाँ पे रशिया को, वेस्टर्न वर्ल्ड की, कि Ukraine को और ये जो रशिया के साथ जो जो देश बॉर्डर शेयर करते हैं इनको NATO का मेंबर बना लिया जाए, NATO का मेंबर बना लिया जाए। तो Ukraine को ये मेंबर बनाने की ताक में थे वेस्टर्न वर्ल्ड के देश, यूएस और बाकी जो देश हैं NATO के। तो Ukraine भी इस चीज़ में दिलचस्पी ले रहा था कि उनको NATO का मेंबर बनना है कि नहीं, और रशिया ने ये पहले ही कह दिया था कि ये रेड लाइन होगी, इसको क्रॉस मत करना कि आप Ukraine को कभी भी NATO में शामिल मत करना। लेकिन इसके लिए किसी तरीके का वो वादा नहीं किया गया यूएस के द्वारा और Ukraine के द्वारा कि वो NATO का मेंबर नहीं बनेगा। इसकी वजह से ये कॉन्फ्लिक्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा गर्मा गया। और अब रिसेंटली ये क्या हुआ है कि आप जानते हैं कि ये जो सेपरेटिस्ट जो कंट्रोल्ड एरिया था, डोनबास रीजन जिसको कहा जाता है, इसमें से ही दो नए देशों का इन्होंने रिकॉग्नाइजेशन कर दिया है। 2014 में इन्होंने क्रीमिया को अनेक्स किया था, अब में इस क्षेत्र को इन्होंने एक तरह से अनेक्स कर लिया है और वेस्टर्न कंट्रीज जो हैं, जो Ukraine का फ़ायदा उठा के रशिया को कंटेन करने की कोशिश कर रहे थे, वो तो कंटेन नहीं कर पाए, उल्टा नुकसान हो गया यहाँ पे Ukraine का और उनकी जो सोवरेनिटी है और उनकी जो इंटीग्रिटी है वो एकदम से यहाँ पे ताक पे आ गई। तो ये दो क्षेत्र हैं, लुहान्स्क और डोनेस्क। इन दोनों क्षेत्रों को इन्होंने बना दिया है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ डोनास्क, यानी कि luhansk people's republic, और दूसरा हो गया है donetsk people's republic. अब इन दो नए देशों को पूरी तरह से पूरी दुनिया भर में जो है रिकॉग्निशन नहीं मिली है। इन दो देशों के नए झंडे भी बना दिए गए हैं, इनके राष्ट्रपति भी डिक्लेयर कर दिए गए हैं, इनकी राजधानियां भी हो गई हैं, सब कुछ इन्होंने तय कर दिया है, एंथम वगैरह सब कुछ हुआ है, लेकिन इंटरनेशनल कम्युनिटी इनको रिकॉग्नाइज नहीं करती है। इनके विकीपीडिया पेज तक बन गए हैं रशिया में, इस तरह से इन्होंने बना दिया है। लेकिन ये जो देश हैं इसको जैसे सीरिया रिकॉग्नाइज करता है। उसके अलावा आने वाले समय में रशिया के जो क्लोज अलाइज हैं जैसे कि बेलारूस है, वो इनको रिकॉग्नाइज कर देगा। उसके अलावा और जो देश हैं वो धीरे धीरे करके इनको रिकॉग्नाइजेशन दे देंगे, लेकिन वेस्टर्न वर्ल्ड के जो देश हैं वो कभी भी इनको रिकॉग्नाइज करेंगे नहीं, एक सेपरेट कंट्री के तौर पे नहीं देखेंगे, वो इनको हमेशा Ukraine का हिस्सा ही मानेंगे। उसके अलावा पुतिन ने आगे इस बात से आगे बढ़ के ये बात और कह दी कि इन क्षेत्रों में शांति स्थापित करने के लिए रशिया की जो फोर्सेज हैं वो आगे बढ़ेंगी और इस पूरे के पूरे क्षेत्र में जो है रशियन आर्मी जो है उसको डिप्लॉय किया जाएगा as a peace keeping force. Peace keeping force के नाम पे इन्होंने अपनी आर्मी को ये पूरे के पूरे क्षेत्र में जो कि Ukraine का हिस्सा हुआ करता था उसके अंदर भेज दिया है। और Ukraine की सरकार को भी एक तरह से धमकी भरे लहजे में कह दिया है कि आप अपनी जो मिलिट्री है इस क्षेत्र में, जो कि जितनी भी मिलिट्री इस क्षेत्र में रही हुई है, जिस क्षेत्र को कंट्रोल कर रही है, उसको पीछे हटा लो, वरना आपको उसके परिणाम भुगतने पड़ेंगे। ये कुछ हुआ। उसके बाद इंटरनेशनल कम्युनिटी ने किस तरह से रिएक्ट किया, सबने, जितने भी वेस्टर्न कंट्रीज हैं सबने इसका विरोध जाहिर किया। सबने यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, ट्वीट किए और कहा कि ये जो चीज़ हुई है Ukraine की इंटीग्रिटी और सॉवरेनिटी को हर्ट करने की कोशिश करी गई है, उनको इन्वेड किया गया है, ये बहुत गलत हुआ है, हम इस चीज़ में पूरी तरीके से रशिया के खिलाफ हैं और हम रशिया के खिलाफ कड़े यहाँ पे कदम उठाएंगे। और वो कड़े कदम क्या होंगे ये आप जानते हैं कि सैंक्शंस लगाए जाएंगे, यहाँ पे इकोनॉमिकल सैंक्शंस लगाए जाएंगे। ये इस चीज़ की संभावना बहुत कम है कि तीसरा विश्व युद्ध शुरू हो और NATO के पूरे देश जो हैं वो Ukraine में जाके रशियन आर्मी है उसका मुकाबला करें, रशियन आर्मी के खिलाफ वो लड़ाई लड़ें। इसकी संभावना ना के बराबर है अभी के लिए। तो आने वाले समय में अगर कोई और हीटअप मोमेंट हो जाता है और कुछ ऐसी चीज़ हो जाती है जिसकी वजह से ये युद्ध बढ़ जाए तो अलग बात है। अगर अभी भी रशियन आर्मी जो है वो आगे बढ़ती हुई काइव की तरह चलती है, जो राजधानी है Ukraine की उस तरफ जाती है तो हो सकता है कि जो वॉर है वो हीट वॉर बन जाए और मतलब ये जो देश हैं आपस में लड़ने को उतर जाएं। लेकिन अभी के लिए ऐसा नहीं लग रहा है कि यहाँ पे वॉर शुरू होगा। और यहाँ पे सैंक्शंस की बात इन्होंने कही है, यूएस ने कहा है कि इनके ऊपर हम मेजर मिलिट्री ये सैंक्शंस लगाएंगे जैसे पहले लगा रखे थे काटसा एक्ट के थ्रू, जिसमें क्या होता था कि रशिया के अंदर कोई भी यूएस के या फिर इन NATO कंट्रीज़ के जो बड़े बिजनेसमैन हैं वो इन्वेस्टमेंट नहीं कर पा रहे थे, रशिया के साथ दूसरे देशों को भी व्यापार करने के लिए रोक रहे थे, ब्लॉकेड कर रहे थे उनके व्यापार को। तो इस तरीके के बड़े बड़े सैंक्शंस लगाने की बात यूएस ने कही है। इसी तरीके की बात बोरिस जॉनसन ने कही है कि हम इकोनॉमिकल इंटरेस्ट को हर्ट करेंगे रशिया के। इसी तरीके की बात यहाँ पे ऑस्ट्रिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं इन्होंने स्कॉट मॉरिसन ने भी कही है कि इनकी जो ऑयल इंडस्ट्री है, टेलीकॉम इंडस्ट्री है, जो इंडिविजुअल बैंक्स हैं, इनके ऊपर हम एक तरीके से फ्रीज करेंगे, इनको दबाव में डालेंगे कि रशिया जो है अपने कदम पीछे खींचे और अपने इकोनॉमिकल इंटरेस्ट की वजह से वो ऐसे एक्शंस आगे ना ले। तो बेसिकली किसी ने भी यहाँ पे मिलिट्री एक्शन की बात नहीं करी है, सिर्फ यहाँ पे इकोनॉमिकल इंटरेस्ट को हर्ट करने की ही यहाँ पे बात हुई है। तो ये सब चीज़ें हुई हैं। टर्की ने भी इनका विरोध जाहिर किया है, लेकिन यहाँ पे कोई वो नहीं किया है, इकोनॉमिकल सैंक्शंस या मिलिट्री की बात नहीं हुई है। जर्मनी ने क्या कहा है कि उनकी जो नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन है उसका जो अप्रूवल है उसके ऊपर इन्होंने रोक लगा दी है। नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन क्या है, आप जानते हैं कि रशिया में गैस के बड़े बड़े भंडार हैं, नेचुरल गैसेस के बड़े भंडार हैं। इसमें एक पाइपलाइन थी जो नॉर्ड वन थी वो जर्मनी को जाती थी, नॉर्ड टू है वो भी जर्मनी को जाने वाली है और वो आने वाले समय में इसका पूरा निर्माण होने वाला था। तो ये जो नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन है इसका निर्माण जो है और इसकी जो अप्रूवल है वो कहीं अभी भी अटका हुआ है और ये पाइपलाइन को रोकने की बात यहाँ पे कर दी है जर्मनी ने। हालांकि इसमें जर्मनी के भी खुद के इंटरेस्ट हैं, ना केवल रशिया के ही हैं, जर्मनी के भी हैं। तो हो सकता है ये आने वाले समय में इन सेक्शंस को तो वापस खींच ले, लेकिन शुरुआत के लिए इन्होंने ये सैंक्शंस लगा दिए हैं। उसके अलावा यूएस ने और क्या एक्शन लेने की बात करी है? एक्शन लेना तो छोड़ो, यूएस ने तो वही कदम उठा दिया है जैसा कि अफगानिस्तान में किया था। अपने इनवॉइस को और अपने सिटीजन्स को कह दिया है कि आप Ukraine छोड़िए और भागिए यहाँ से, भागने की बात कर दी है। तो you US तो फिर से यहाँ से भागने की बात कर रहा है और रशिया जो है एक तरह से आप देखें तो रशिया की यहाँ कहीं ना कहीं जीत आप देखने को मिल सकती है कि उन्होंने Ukraine के एक बड़े क्षेत्र को भी कब्जा लिया है, दो देशों में भी बांट दिया है। उनके ऊपर इकोनॉमिकल सैंक्शंस लगेंगे, उनकी इकोनॉमी को बड़ा डैमेज होगा, लेकिन आप उस तरह से देखें ना, जो चीज़ वो चाहते थे उसमें वो कहीं ना कहीं सफल रहे हैं। तो ये रशिया की जो एक तरह से लीडरशिप है उसकी जीत है और यूएस की जो लीडरशिप है उसकी हार है। यूनाइटेड नेशन में क्या हुआ है, यूएन काउंसिल की मीटिंग हुई, यहाँ पे इमरजेंसी मीटिंग हुई और उसमें क्या कहा गया कि ये जो मेजर कॉन्फ्लिक्ट है होने की जो संभावना है कि जो वेस्टर्न वर्ल्ड के कंट्रीज और रशिया की जो आर्मीज हैं वो आपस में टकरा सकती हैं, उसको पूरी तरीके से प्रिवेंट करना है हर हाल में। और आप जानते हैं कि यूएन में कौन बैठता है, यूएन में भी इन देशों के इन्वॉय हैं वही बैठते हैं, उनकी सरकारों के नुमाइंदे ही बैठते हैं। तो यूएन जब ये बात कह रहा है कि हमें हर हाल में इस मेजर कॉन्फ्लिक्ट को रोकना है, तो मेजर कॉन्फ्लिक्ट रुक ही जाएगा, आप ये मान के चलिए। अभी के लिए यहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा है। ये रशिया का जो एक्शन है Ukraine के अंदर जाके दो देशों में तोड़ना, इसकी सभी ने निंदा करी है, यूएन में भी निंदा की गई है इसकी, ए, क्या बोलते हैं, ए, आगे चल के इस चीज़ के भी ऊपर निंदा की गई है। लेकिन साथ में ये भी कहा गया है कि इस कॉन्फ्लिक्ट को हम बातचीत के थ्रू ही हल करेंगे और इसको हम एक हीट वॉर में तब्दील नहीं होने देंगे। जो कि आप जानते हैं कि यूएन का, यूनाइटेड नेशन का एक मोटो भी है कि तीसरा विश्व युद्ध रोकना यूनाइटेड नेशन का एक बड़ा गोल है, तो उसको रोकने में ये रोकने की पूरे प्रयास करेंगे और ऐसा शायद होगा भी नहीं। भारत ने किस तरह से विरोध जाहिर किया है, भारत ने किस तरह से इस चीज़ के ऊपर रिएक्ट किया है, विरोध नहीं सॉरी, तो भारत ने इसके ऊपर कोई ज़्यादा वही अपना जो लो प्रोफाइल वाला ही काम किया है। इन्होंने कहा है कि भाई देखिए हम कंसर्न हैं इस बात को लेकर कि क्या कुछ हो रहा है, वहाँ के जो सिविलियंस हैं उनकी हालात के लिए हम कंसर्न हैं, लेकिन इस एक्शन को इन्होंने कंडेम नहीं किया है। कुछ नहीं कहा है कि रशिया ने ऐसा क्यों किया, एक देश को क्यों तोड़ा, ना ही उन दो देशों को रिकॉग्नाइजेशन दी है। इंडिया ने अपनी लो प्रोफाइल रखी है, कोई ज़्यादा इसके ऊपर रिएक्ट किया नहीं है। अब ये जो मैटर आगे बढ़ेगा, किस तरीके से चीज़ें आगे बढ़ेंगी, तो उसके बाद भारत को आप जानते हैं कि भारत के अलग अलग ग्रुप बने हुए हैं। रशिया के साथ भी भारत के कुछ बड़े ऑर्गेनाइजेशंस में भारत है, उसके अलावा जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं जिसमें यूएस, ऑस्ट्रेलिया और क्वाड की कंट्रीज़ में भी भारत है। तो भारत को बड़ा बैलेंस बना के यहाँ पे चलना पड़ेगा कि रशिया के साथ भी हमारे रिलेशंस ख़राब ना हो जाएँ और वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ भी रिलेशंस ख़राब ना हो जाएँ। इसके लिए हम इसके ऊपर एक तरह से दबे शब्दों में थोड़ी सी आलोचना कर देते हैं अगर कोई ज़्यादा हार्ड एक्शन ले लेता है तो, और उसके बाद उससे साइडलाइन कर लेते हैं। तो यही है, कोई भी देश जो है उसका आप जानते हैं कि इंटरेस्ट होता है, उसका कोई देश दोस्त या कोई उसका दुश्मन नहीं होता, उसके अपने इंटरेस्ट होते हैं। उसमें चाहे वो इकोनॉमिकल इंटरेस्ट देख लीजिए, चाहे यहाँ पे उस पर जो दूसरे तरीके के इंटरेस्ट हैं वो देख लीजिए। तो हर तरीके के इंटरेस्ट के लिए एक देश जो है वो उस पर रिएक्ट करता है, उसमें कोई सही या गलत के हिसाब से नहीं है कि वहाँ पर क्या हो रहा है उसके ऊपर बात करें। हाँ, सिविलियंस के राइट्स के लिए जो देश हैं वो बात करते हैं, सिविलियंस की बात सब करते हैं, लेकिन देशों की पॉलिटिक्स में आपस में क्या हो रहा है उसमें सिर्फ इंटरेस्ट ही मैटर करते हैं। तो होपफुली आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप Success Plus Academy के बाकी प्लेटफॉर्म्स के साथ जुड़ना चाहते हैं तो इन सभी प्लेटफॉर्म्स के साथ जुड़ सकते हैं। Instagram पे आप अगर इस पेज को फॉलो करेंगे तो आप मुझसे पर्सनली भी बात कर सकते हैं। Telegram पे आप इन वीडियोज़ की पीडीएफ और वीडियो से रिलेटेड अपडेट आपको मिलती रहेगी। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next lecture.